Hello everyone, welcome to CSE Society. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन होता है क्या है। तो कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन जो है हमारे पास एक ऑर्डर होता है रियल वे में अगर हम देखें, जो कि हम एक प्रोग्राम के थ्रू कंप्यूटर के सीपीयू को प्रोवाइड कराते हैं ताकि वो कोई भी एक सर्टेन ऑपरेशन को क्या कर सके, परफॉर्म कर सके। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं कि कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन क्या होता है। Computer instruction is an order given to the CPU by the computer program. तो कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन क्या है, एक ऑर्डर है जो कि कंप्यूटर के प्रोसेसर को दिया जाता है। किसके थ्रू देते हैं हम? कंप्यूटर प्रोग्राम के थ्रू देते हैं, ताकि जो कि एक कोई ना कोई फिजिकल ऑपरेशन को क्या करेगा कंप्यूटर, ताकि उसके द्वारा कोई भी एक फिजिकल ऑपरेशन को परफॉर्म कर सके। तो इंस्ट्रक्शन जो है एक रियल में देखें तो sequence of zero and one होता है, ठीक है। तो computer, computer perform task on the basis of the instruction provided. तो अगर जो हमारे पास कंप्यूटर कोई भी टास्क को किसके बेसिस पे हम करता है, जो भी हम इंस्ट्रक्शन कंप्यूटर के सीपीयू को प्रोवाइड कराएँगे थ्रू कंप्यूटर प्रोग्राम, उसी के बेसिस पे कंप्यूटर क्या करेगा, कोई भी टास्क को परफॉर्म करेगा। अब हम देखते हैं कि इस रियल सिनेरियो में हो क्या रहा होगा। जैसे ये हमारे पास एक प्रोग्राम कोड है दे रखा है, आ, जैसे मान लेते हैं कि हमारे पास एक सम ऑफ टू डिजिट का एक प्रोग्राम है यहाँ पे, उसमें हम दो तीन इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं कि instruction one, instruction two and instruction three. तो सबसे पहले ये जो प्रोग्राम है वो बाइनरी फॉर्म में कन्वर्ट होगा और फिर ये जो प्रोग्राम है इस बाइनरी फॉर्म में कन्वर्ट होने के बाद ये सीपीयू के पास जाएगा और ये जो इंस्ट्रक्शन में कन्वर्ट हो रहा है ये यहाँ पे हमारे पास, हम आगे अभी देखेंगे कि यहाँ पे हमारे पास तीन मोड होता है, जैसे जिसमें सबसे पहले एड्रेसिंग मोड होगा, उसके बाद हमारे पास ऑप के ऑपरेंड होगा एंड ऑप कोड होगा। तो इन सभी यहाँ पे हम अभी आगे डिटेल में देखेंगे। तो हमारे पास जैसे एक प्रोग्राम है, ये इंस्ट्रक्शन में कन्वर्ट हुआ और फाइनली उसको कौन एग्जीक्यूट करेगा, सीपीयू एग्जीक्यूट करेगा। किसके बेसिस पे, जो भी हम इंस्ट्रक्शन यहाँ पे प्रोवाइड करा रहे हैं। जिसे हमारे पास बोल सकते हैं कि ये हमारे पास प्रोग्राम हो गया, सोर्स कोड वो पहले कन्वर्ट होगा, किसमें कन्वर्ट होगा, बाइनरी में, या जिसको हम बोलते हैं मशीन कोड में वो कन्वर्ट होगा। मशीन कोड में कन्वर्ट होने के बाद ये जो इंस्ट्रक्शन बना है ये किसके द्वारा एग्जीक्यूट होगा, हमारे पास सीपीयू के द्वारा एग्जीक्यूट होगा। अब हम देखते हैं कि यहाँ पे हम जैसे बोले थे कि जो यहाँ पे जो बाइनरी कोड में जो कन्वर्ट होता है इंस्ट्रक्शन, तो ये इंस्ट्रक्शन एक फॉर्मेट के रूप में कन्वर्ट होता है। तो उसी को हम क्या बोलते हैं, इंस्ट्रक्शन सेट फॉर्मेट बोलते हैं। तो इंस्ट्रक्शन सेट फॉर्मेट क्या करेगा कि ये रेफर करता है कि इसके इंस्ट्रक्शन को या जो मशीन लैंग्वेज का जो स्ट्रक्चर है उसके लेआउट को ये रेफर करेगा in terms of group of bits. यहाँ पे जीरो वन के फॉर्मेट में होता है, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं, इसके बीच में जो कुछ कुछ ग्रुप ऑफ बीट्स हैं उनको हम क्या बोलेंगे, फील्ड बोलेंगे, और इस पूरे होल को हम क्या बोलते हैं, इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट बोलते हैं। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं कि इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट क्या होगा हमारे पास, instruction format refer to the structure और लेआउट ऑफ द इंस्ट्रक्शन, ठीक है, इन मशीन लैंग्वेज, ठीक है, और in terms of group of bit called field of the instruction format, ठीक है। हम आगे अभी पूरा डिटेल में देखेंगे। It define how the various component of instruction are organised and represent.
ठीक है। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि फील्ड क्या होता है। तो फील्ड जो है वो इंडिविजुअल पार्ट है या इंस्ट्रक्शन सेट का हम बोल सकते हैं कि कुछ कुछ पार्ट को हम क्या बोलते हैं, फील्ड बोलते हैं। जिसे अगर हम देखें तो ये हमारे पास एक इंस्ट्रक्शन हो गया। तो ये जो इंस्ट्रक्शन है इसमें हमारे पास टोटल कितने फील्ड हैं, तीन फील्ड है। पहला एड्रेसिंग मोड है, दूसरा ऑप कोड है और तीसरा हमारे पास क्या है, ऑपरेंड है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, एक फील्ड बोलेंगे इन तीनों को। एक फील्ड वन हो गया, फील्ड टू, फील्ड थ्री, ठीक है। और इनका हम नाम क्या है यहाँ पे दे रखे हैं। सबसे पहले हमारे पास एड्रेसिंग मोड है, ऑप कोड है एंड ऑपरेंड है। ये ओवरऑल क्या हो गया हमारे पास, एक इंस्ट्रक्शन सेट फॉर्मेट हो गया। ये कौन सा फॉर्मेट है, यह है इंस्ट्रक्शन रजिस्टर का, जो कि 16 बिट ऑफ फॉर्मेट होता है, जिसमें हम हमारे पास 0 से 11 तक जो होता है उसमें हमारे पास एड्रेस होगा या फिर डाटा होगा। 12, 13, 14 बीट के पास हमारे पास ऑपरेशन कोड होगा और 15 नंबर बीट जो होता है वो होता है हमारे पास मोड, या जिसको हम एड्रेसिंग मोड बोलते हैं। तो इसी को हम बोलते हैं फील्ड हम बोलते हैं। तो यहाँ यहाँ पे बोल सकते हैं कि फील्ड क्या है, फील्ड आता है इंडिविजुअल पार्ट और section within an instruction format, ठीक है। They hold the specific information required for the execution of the instruction. ये क्या करेगा, हमारे पास होल्ड करेगा स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन को, जो भी इंस्ट्रक्शन का एग्जीक्यूशन के लिए जो भी इंफॉर्मेशन को रिक्वायरमेंट है वो होल्ड करेगा। जैसे हम यहाँ पे डिस्कस किए, हमारे पास तीन तरीके का फील्ड है। सबसे पहले एड्रेसिंग मोड, दूसरा ऑप कोड है, तीसरा हमारे पास ऑपरेंड है। तो हम देखते हैं कि इन सभी का यहाँ पे काम क्या होता है। एक नॉर्मल अगर हम इंस्ट्रक्शन रजिस्टर का अगर हम फॉर्मेट देखें जो कि 16 बिट फॉर्मेट कहलाता है, तो उसमें हमारे पास जो तीनों मोड है, मोड, ऑपरेशन कोड और एड्रेस और डाटा, या जिसको हम बोलते हैं एड्रेसिंग मोड, ऑप कोड या ऑपरेंड, इन सभी का काम क्या होता है। तो हमारे पास जो एड्रेसिंग मोड है हमारे पास जनरली वो क्या करेगा, वो डिटरमाइन करता है कि ऑपरेंड जो है इंस्ट्रक्शन में वो कैसे स्पेसिफाई हो रखा है। तो ये कौन डिटरमाइन करेगा हमारे पास, एड्रेसिंग मोड हमारे पास डिटरमाइन करता है कि हमारे पास जो ऑपरेंड है वो किस फॉर्मेट में हमारे पास स्पेसिफाई है। दूसरा जो है एड्रेसिंग मोड यहाँ पे स्पेसिफाई करेगा कि how the operand is located. जो हमारे पास जो ऑपरेंड है, तो ये जो डाटा हमारे पास या एड्रेस जो है वो कैसे लोकेटेड है, वो या तो रजिस्टर में हो सकता है या मेमोरी में हो सकता है, वो किस वे में लोकेटेड है और हम उसको कैसे एक्सेस करते हैं, ये किसके द्वारा हमारे पास स्पेसिफाई हुआ, एड्रेसिंग मोड के द्वारा। अभी हम आगे के वीडियो लेक्चर में हम एड्रेसिंग मोड के ऊपर हम पूरा एक टॉपिक कवर करेंगे जिसमें हम टाइप्स ऑफ एड्रेसिंग मोड और एड्रेसिंग मोड क्या होता है इन सभी को कवर करेंगे। It, it define the way in which the CPU access the data. Same अभी हम वहाँ पे हम अभी जस्ट डिस्कस किए कि एड्रेसिंग मोड क्या होता है, ये डिटरमाइन करेगा कि हमारे पास जो ऑपरेंड है वो किस वे में हमारे पास लोकेटेड है, वो कहाँ हमारे पास लोकेटेड है, मेमोरी में लोकेटेड है या रजिस्टर में लोकेटेड है। तो इसको कौन स्पेसिफाई करता है, एड्रेसिंग मोड, ठीक है। It define the way in which the C P U X, और इसको उसको किस वे में सी पी यू जो है एक्सेस कर रहा होगा उसको भी कौन डिफाइन करेगा, एड्रेसिंग मोड डिफाइन करेगा। और the operand required for the operation, जैसे हमारे पास different type of addressing mode का बात करें तो intermediate mode of addressing mode हो जाएगा, register mode addressing mode, direct mode, indirect mode, index mode. तो ये सब हमारे पास क्या हो गया, एड्रेसिंग मोड हो गया। सेकेंड आ जाता है हमारे पास ऑप कोड आ जाता है। तो ऑप कोड क्या है? ऑप कोड जो है fundamental part of the instruction है। ऑप कोड क्या है हमारे पास? Fundamental part of the instruction है। It represent the operation to be perform by the CPU. ये जो है इस ऑप कोड फील्ड क्या कंटेन करेगा कि जो भी हमारे पास सीपीयू के द्वारा जो भी हमारे पास जो फंक्शन को परफॉर्म कराना है वो कंटेन करेगा, ऑप कोड कंटेन करेगा। It specify the types of instruction such as the arithmetic, जैसे हमारे पास कोई भी फंक्शन हो गया, अर्थमेटिक, लॉजिकल और कंट्रोल ट्रांसफर या डाटा मूवमेंट ऑपरेशन, इन सभी को कौन स्पेसिफाई करेगा? ऑप कोड स्पेसिफाई करेगा। फिर लास्ट आ जाते हैं हमारे पास ऑपरेंड। ऑपरेंड क्या होता है? ऑपरेंड इज द डाटा और address on which instruction operates. ये हम ऑपरेंड में जनरली हमारे पास क्या होता है, डाटा या एड्रेस होता है जिसके जिसके ऊपर कोई भी इंस्ट्रक्शन क्या करता है, ऑपरेट करेगा, ठीक है। It can be a constant value हो सकता है, रजिस्टर हो सकता है, या फिर एक कोई भी मेमोरी लोकेशन हो सकता है, या मे बी ये कंबाइन हो सकता है, मतलब इन सभी का कॉम्बिनेशन भी यहाँ पे हो सकता है, जिसके ऊपर क्या करना है, कोई भी इंस्ट्रक्शन का जो ऑप कोड है, जिसको हम बोलते हैं ऑपरेशन जो है, उसको क्या करते हैं, परफॉर्म करते हैं, ठीक है। The operand provide the necessary data for the instruction to perform the operation. Same चीज़ जो ऑपरेंड है वो हमारे पास क्या करेगा, वो सभी इंफॉर्मेशन या नेसेसरी डाटा प्रोवाइड करेगा इंस्ट्रक्शन को, तो जिसके ऊपर हमारे पास सारा ऑपरेशन परफॉर्म कराना है। तो सबसे पहले आ जाते हैं हम एड्रेसिंग मोड। एड्रेसिंग मोड क्या था हमारे पास, ये स्पेसिफाई करेगा कि कैसे हमारे पास जो ऑपरेंड है, ऑपरेंड करने वाला कि जो डाटा और एड्रेस है वो किस वे में स्टोर है, रजिस्टर में स्टोर है, मेमोरी में स्टोर है, हम उसको कैसे सीपीयू एक्सेस करेगा, वो कौन डिफाइन करता है हमारे पास, एड्रेसिंग मोड डिफाइन करेगा। ऑप कोड क्या है, ऑप कोड हम बोल सकते हैं कि जो भी ऑपरेशन सीपीयू के द्वारा परफॉर्म किया जा रहा है उसको हम क्या बोलेंगे, ऑप कोड बोलेंगे। ये अर्थमेटिक, लॉजिकल हो सकता है, कंट्रोल ट्रांसफर, तो ये सारा जो फंक्शन जो सीपीयू के द्वारा परफॉर्म कराया जाएगा वो हो जाएगा ऑप कोड। और हमारे पास लास्ट है ऑपरेंड। ऑपरेंड क्या होता है, ऑपरेंड के अंदर हमारे पास एड्रेस और डाटा होता है, जिसके ऊपर सारा जो ऑप कोड या ऑपरेशन जो परफॉर्म कराना है वो कौन सा हो जाएगा हमारे पास, ऑपरेंड हो जाएगा, ठीक है। अगर हम इंस्ट्रक्शन रजिस्टर की बात करें तो ये 16 बिट होता है, जिसमें से जीरो से 11 जो है वो हो जाएगा ऑपरेंड, 12 13 14 बिट जो है वो हो जाएगा ऑपकोड, एंड 15 नंबर जो बिट है वो हमारे पास एड्रेसिंग मोड को दिखाएगा। That's all, thank you.